नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों ने देखा होगा कि हम लोग UPSC और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें ली जा रही हैं। और इसमें आपने देखा होगा कि सबसे पहले हम लोगों ने प्राचीन भारत का इतिहास कवर किया हुआ है। उसके बाद हम लोगों ने मध्यकालीन भारत का भी इतिहास कवर कर चुके हैं। अब हम लोग आधुनिक भारत का इतिहास देख रहे थे और इसमें लास्ट क्लास आपकी किसान और जो आदिवासी आंदोलन हुए हैं ना, इन पर बात कर चुके थे लास्ट क्लास में। और आज की इस क्लास में हम लोग सन अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ, जो आंदोलन हुआ, उस पर एक विस्तार से हम लोग बात करेंगे। और पुरानी क्लासें अगर आप लोग देखना चाह रहे हैं तो उसके लिए एक सेपरेट प्ले लिस्ट सूची बना दी गई है, जिसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। और याद रखिए, सभी क्लासें आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी ही और साथ में ही आपका बेस मजबूत होगा, इससे मुख्य परीक्षा में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। और ये क्लासें आप देखिए सभी एग्जाम के लिए, कोई भी प्रतियोगी एग्जाम हो, प्रतियोगिता परीक्षा की किसी भी एग्जाम, चाहे आपका MPPSC, Bihar PCS, Chhattisgarh, Rajasthan, Uttar Pradesh PCS, या आपका सिविल सर्विस यानी कि UPSC हो, या आप देखते हैं कि स्टेट लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं। जैसे आपका देखिए टीचर्स भर्ती होती रहती हैं, दरोगा, एसआई, कांस्टेबल, पोस्ट ऑफिस, तो इनके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहेंगी। और सेंट्रल लेवल पर भी आप देखते हैं SSC, Bank, Railway, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं, तो सभी के लिए आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या। आज ये हम लोग सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था, इसके कारण क्या रहे थे, किस वजह से हुआ था, उस पर बात करेंगे। और इस ये कहाँ से शुरू हुआ था, कहाँ तक ये फैला था, ये भी देख लेंगे। और आप सभी जानते हैं कि कई लोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सफल विद्रोह कहते हैं, कई लोग इसे असफल भी कह देते हैं। तो इसकी असफलता के कारण क्या रहे थे उसे भी देखेंगे हम लोग, क्योंकि पूरी तरह से सफल तो नहीं हो सका। और इस आंदोलन के परिणाम क्या रहे हैं और इस आंदोलन का महत्व क्या रहा है और इसका स्वरूप क्या था, और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जो अंग्रेजों ने साम्राज्यवादी नीति अपनाई, जो नीति रही उनकी, वो नीति क्या थी और देसी रियासतों के प्रति इनकी नीति किस तरह से बदली, उन सब पर हम लोग विस्तार से बात करेंगे। अंग्रेजों के आगमन के बाद भारत में ब्रिटिश राज का तेजी से विस्तार हुआ और जिसने भारत के शांति जीवन में हलचल पैदा कर दी। यानी कि आप देखिए हर किसी का इन्होंने शोषण किया, फिर चाहे वो आदिवासी हों, किसान हों या मजदूर हों, नाई हों, धोबी हों। और आप देखेंगे कि भारत का समाज अंग्रेजी समाज से भिन्न प्रकृति का था और आप देखेंगे भारतीय समाज में एक और आशिक, एक और अशिक्षा और परंपरागत मान्यताएं थीं, तो दूसरी ओर संरक्षक और संरक्षित संबंधों पर आधारित एक सामाजिक आर्थिक व्यवस्था विद्यमान थी। आप सभी जानते हैं कि हमारे देश में कम पढ़े लिखे थे, लेकिन आप देखिए कि हम लोग अपनी संस्कृति से जुड़े हुए थे, पुरानी परंपराओं से जुड़े हुए थे। और अंग्रेज आए तो अंग्रेजों ने सुधार करना शुरू किया, उसमें बदलाव करना शुरू किया। अंग्रेजी शासन द्वारा भारतीय भू राजस्व व्यवस्था और प्रशासनिक व्यवस्था में किए जा रहे परिवर्तनों ने भारतीय समाज को बुरी तरह प्रभावित किया और साथ ही लोग जो लंबे अरसों से रहने के खास तरीकों में अभ्यस्त थे, उन तरीकों में भी फेरबदल होने लगा। आप देखिए कि जो आदिवासी थे, जो जनजाति थे, वो अपने अलग ही जीवन यापन करते थे। आप देखते हैं कि झूम खेती करते थे, जंगलों में रहते थे, जंगलों पर उनका अधिकार हुआ करता था। अंग्रेजों से पहले आप देखिए उनके अधिकारों को का हनन किसी ने नहीं किया था। अंग्रेज आए और उन, आप देखिए वनों में भी उनके जीवन यापन में भी हस्तक्षेप किया शुरू कर दिया। और इन परिवर्तनों ने भारतीय जीवन को शांति धाराओं को आंदोलित किया और जिससे अंग्रेजों के विरुद्ध भारतीयों की प्रतिक्रियाएं तीव्र होने लगीं। और प्रारंभ में ये विद्रोह स्थानीय स्तर पर छोटे समुदाय द्वारा किए जाते थे और जिनमें नागरिक और आदिवासी दोनों प्रकार के विद्रोह शामिल थे। इस संदर्भ में सन्यासी विद्रोह, ये देखेंगे आप लोग सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ के बीच की बात है। भील विद्रोह अठारह सौ अठारह से लेकर बाईस के बीच बात है। कोल विद्रोह ये अठारह सौ इकतीस बत्तीस की बात है। छोटा नागपुर और पलामू में अन्य छोटे विद्रोह, मुस्लिम आंदोलन यथा फराजी आंदोलन ये अठारह सौ अड़तीस से आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के बीच। मोपला विप्लव ये अठारह सौ छत्तीस से लेकर इक्यावन तक के बीच। वहाबी आंदोलन अठारह सौ तीस से अठारह सौ साठ तक के बीच हुआ है। और अंततः देश में विभिन्न भागों और समुदायों में बढ़ते आक्रोश का संगठित रूप अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के रूप में सामने आया। आप देखिए अठारह सौ सत्तावन तक काफी लोगों की समझ में आ चुका होगा कि उनके शोषण का तरीका अलग हो सकता है, लेकिन शोषण हर किसी का हो रहा है। और ये क्वेश्चन आपसे कई बार कई परीक्षाओं में पूछ भी लेता है, मुख्य परीक्षा में भी लिखने के लिए आ जाता है। विद्रोह के कारण क्या थे? तो राजनीतिक अगर कारण देखें और प्रशासनिक कारण देखें, आर्थिक कारण थे। तो सबसे पहले राजनीतिक कारण डलहौजी की जो नीतियां थी, एक तो उसमें उस नीतियों के कारण गुस्सा रहा। मुगल बादशाह के साथ दुर्व्यवहार जो किया गया था वो भी इस आंदोलन का तत्कालिक कारण था। और चार्ल्स नेपियर का कथन, अनुपस्थिति अनुपस्थित प्रभुसत्ता। प्रशासनिक कारण में देखें तो लगान व्यवस्था, न्याय व्यवस्था, प्रशासनिक पदों से भारतीयों को वंचित करना यानी कि इन्हें दूर रखना। अठारह सौ बावन का इनाम कमीशन। आर्थिक कारण में देखें तो भू राजस्व पद्धतियां, अंग्रेजों की आर्थिक नीतियां इस विद्रोह के प्रमुख कारण थे।
और सामाजिक कारण में देखें तो निजातीय भेद, रीति रिवाजों में हस्तक्षेप। धार्मिक कारण कारण देखें तो ईसाई मिशनरियों के कार्य, 1850 का धार्मिक अयोग्यता अधिनियम। सैनिक कारण देखें तो पदोन्नति से वंचित करना, वेतन की न्यून मात्रा और भारत से बाहर युद्ध के लिए भेजना, समुद्र पारीय भत्ता ना मिलना, ये सभी आप देखिए इसके कारण थे। ये अठारह का जो विद्रोह हुआ, ये आप देख लीजिए, ये अफगानिस्तान आज का पाकिस्तान आप देख लीजिए, चीन, तिब्बत, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, तो ये आप सभी देखिए केंद्र रहे हैं इसके, ये आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये केंद्र रहे हैं इसके, क्या रहे हैं, केंद्र रहे हैं अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के, विद्रोह आंदोलन। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह ब्रिटिश उपनिवेशिक शासन के कुशासन के विरुद्ध विस्फोटक था और इसमें कारणों को सुविधाजनक पूर्व पांच शीर्षकों के अंतर्गत रखा गया है: राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक, सैनिक। सबसे पहले आप लोग राजनीतिक कारण देखिए विस्तार से। आप देखेंगे कि ब्रिटिश शासनों शासकों की नीतियां, वेलेजली की सहायक संधि, डलहौजी की संयोजन नीति और जब्ती का सिद्धांत तथा महान मुगल वंशकों वंशजों का परंपरागत महल लाल किले से बाहर निकालना और आदि राजनीतिक कारणों में प्रमुख थे। और ब्रिटिश सरकार द्वारा 1803 के बाद से ही स्वयं की शक्ति को मुगल सत्ता के समकक्ष घोषित कर दिया गया और इसने कहीं ना कहीं भारतीय जनमानस की भावनाओं को आहत किया। भारतीयों की नज़र में मुगल सत्ता के प्रति सम्मान की भावना अभी व्याप्त थी। अभी भी आप देखिए कि मुगल सत्ता के प्रति लोग अपनी भावना प्रकट करते थे। अंग्रेजों द्वारा मुगलों से लाल किला छोड़ने के प्रस्ताव ने संपूर्ण भारतीयों के अह को ठोस पहुंचाया, यानी कि उनके सम्मान को एक तरह से ठोस पहुंचाया। और यह भी आप देखेंगे भारत में अपनी अपने सत्ता प्रसार के क्रम में अंग्रेजों ने सहायक संधि, घेरे की नीति आदि कूटनीतिक चालों का प्रयोग किया, परंतु डलहौजी के जब्ती के सिद्धांत, विलय की नीति ने भारतीय शासकों को आंदोलन कर दिया, आंदोलित कर दिया। और जैसे अवध के पूर्व भूतपूर्व नवाब, उनका सलाहकार अहमद उल्लाह, नाना साहब का भतीजा राव साहब, तात्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई आदि। एक और राजनीतिक कारण भारत में ब्रिटिश शासन का स्वरूप अनुपस्थित प्रभु सत्ता के रूप में होना होना भी था, और जिसमें आप देखेंगे अंग्रेजों के विरोध के लिए भारतीय जनमानस को प्रेरित किया। एक तरह से आप देखिए कि अगर हम लोग विलय की नीति बात करें, डलहौजी की जब्ती के सिद्धांत की, तो अपने देखिए जो रियासतें थी, एक तरह से राज्य थे, उन्हें अपने अंदर लेना, अपने में सम्मिलित करना, और इनके बारे में हम लोग पीछे पिछली क्लासों में बात कर चुके हैं, तो वहाँ जाकर आप लोग पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। और पुरानी क्लासों को पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि बेहतर आप समझ पाएंगे। राजनीतिक कारणों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण था डलहौजी की गोद निषेध नीति। अगर आप देखिए कि आप किसी को गोद लेते हैं तो उसे आपका एक तरह से आपके जो साम्राज्य होगा, राज्य होगा, उसका वारिस नहीं समझा जाएगा।
डलहौजी की गोद निषेध नीति के आधार पर आपने देखा क्रमशः सतारा, इनकी डेट भी याद रखिए, सबसे पहले सतारा को 1848 में हड़प लिया गया था या मिला लिया गया था। जैतपुर संभलपुर को अठारह सौ उनचास में, बघाट को 1850 में, उदयपुर को आप देखेंगे अठारह सौ बावन में, झांसी को अठारह सौ तिरपन में, नागपुर को अठारह सौ चौवन आदि राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था। और कुशासन का आरोप लगाकर अवध और बरार का विलय कर लिया गया था। कर्नाटक और सूरत के नवाब और तंजौर के राजा की उपाधियाँ छीन ली गई थी। लॉर्ड ऑकलैंड ने दीवान आम दीवान खास को बंद करवा दिया था। डलहौजी ने घोषणा की कि मुगल बादशाह को लाल किले को छोड़कर कुतुब मीनार के पास रहना होगा। करौली राजस्थान के मामले में डलहौजी के निर्णय को डायरेक्टरों ने अस्वीकार भी कर दिया था। तो ये तो राजनीतिक कारण रहे हैं। आर्थिक कारण देखें तो ब्रिटिश शासन की शोषणकारी और दमनकारी आर्थिक नीतियां विद्रोह के प्रमुख कारणों में से एक थीं। पैसा वसूलने के लिए जहां तक संभव भूमि व्यवस्था के नए नए उपाय ढूंढे गए। स्थायी स्थायी रैयतबारी और महालवाड़ी एक से बढ़कर एक दमनकारी नीतियां लाई गईं। और आप देखिए किसानों का शोषण किया जाने लगा। किसानों को अपनी खेती पर जबरदस्ती आप देखिए किसी और फसल की खेती करवाने पर मजबूर किया जाने लगा। इस तरह की तमाम आप देखिए आर्थिक नीतियां भी लाई गई। नवीन राजस्व व्यवस्था में किसानों के साथ दुर्भावनापूर्ण व्यवहार किया गया। लगान की दरें इतनी बढ़ा दी गईं जितनी कि उसके पूर्व किसी भी काल में ना थी, और जिसका परिणाम यह हुआ कि किसान महाजनों के चंगुल में फंसते चले गए और उन्हें अपनी जमीनों से हाथ धोना पड़ा। और आप देखेंगे एक और बात कि आप देखिए फसल बर्बाद हो जा रही है, फिर भी आप देखेंगे इनसे वसूला जा रहा है, क्या टैक्स वसूला जा रहा है। इनाम दान में दी गई दी हुई सभी जमीनें कंपनी द्वारा जब्त कर ली गई। क्या कर ली गई? जब्त की ले, कर ली गई जो इनाम में दी गई थी जमीनें, दान में दी गई थी जमीनें, ठीक है, तो उन्हें भी याद रखिए। और आप देखेंगे कि जिसके कारण पुरोहितों और मौलवी लोगों की आजीविका पर भी विपरीत प्रभाव पड़ा। और ब्रिटिश शासन की आर्थिक नीतियां भारतीय व्यापार उद्योगों के विरुद्ध थीं। ईस्ट इंडिया कंपनी के राजनीतिक प्रभाव से भारतीय हस्तशिल्प और कुटीर उद्योग का सर्वनाश हो गया। कारीगरों और छोटे व्यवसायियों को मजदूरी करने के लिए बाध्य होना पड़ा। ईस्ट इंडिया कंपनी सरकार द्वारा खेती की ओर ध्यान न देने के कारण खाद्यान्न संकट उत्पन्न हुआ और जिसके परिणाम स्वरूप अनेक दुर्भिक्ष पड़े, यानी कि आप देखिए कि एक अकाल पड़े जिसमें लाखों लोग काल की कौलियत हुए, यानी कि उनकी डेथ हुई। ये आर्थिक कारण हो गए। अगर सामाजिक कारण की हम लोग बात करें तो 18वीं सदी के अंतिम वर्षों और 19वीं सदी के पूर्वार्ध में तेजी से फैल रहे पश्चिमी सभ्यता ने भारतीय समाज पर विपरीत प्रभाव डाला। विजेता होने के कारण अंग्रेज शासक विजित भारतीयों के प्रति दुर्भावनापूर्ण व्यवहार करने करते थे और इसके अतिरिक्त वे नस्लवादी भावना से प्रेरित थे। वे भारतीयों को हे दृष्टि से यानी कि हीन दृष्टि से देखते थे।
Railway तथा टेलीग्राफ तार के आविष्कार और पश्चिमी शिक्षा का विस्तार, सती और शिशु हत्या जैसी प्रथाओं का हटाना जाना, हटाया जाना और अठारह सौ छप्पन के धार्मिक अक्षमता कानून रिलीजियस डिसेबिलिटी एक्ट द्वारा हिंदुत्व से धर्मांतरित व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा, अठारह सौ छप्पन के हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून द्वारा विधवाओं के पुनर्विवाह को कानून संगत बनाया जाना, कुछ ईसाई मिशनरियों द्वारा भारतीयों के धर्मों की आलोचना आदि से भारतीय समाज का अधिकांश हिस्सा चिंतित हो उठा। पहले आप देखते हैं कि सती सती प्रथा हुआ करती थी, शिशु हत्या भी हुआ करती थी, उसमें भी आप देखिए इन्हें हटाया गया अंग्रेजों के द्वारा। आज के इस हिसाब से आप देखें तो अच्छी बात है। और सती आप देखिए हिंदू विधवा पुनर्विवाह कानून लाया गया और विधवाओं का पुनः विवाह करवाया गया। तो उस समय ये सभी आप सोचिए कि उस समय का जो समाज था वो इसे गलत मानने लगा और उसमें आप देखिए चिंता हुई और आंदोलित हुए। भारतीयों में यह विश्वास बढ़ता जा रहा था कि अंग्रेज उनके देश को पश्चिमाभिमुखी बनाने और भारतीयों को ईसाई बनाने की योजना बना रहे हैं। परिणाम स्वरूप भारतीयों में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विरोध का स्वयं मुखरित हुआ और ये आपके सामाजिक कारण हो गए। धार्मिक कारण जान लीजिए, यूरोपियों के आगमन के साथ ही भारत में ईसाई मिशनरियां भी आईं और जिन्होंने ईसाई धर्म का प्रचार प्रारंभ किया और सरकार खुलकर इस मिशनरियों का सहयोग देती थी। ये मिशनरियां हिंदू धर्म का बेहिचक आलोचना करती थी और हिंदू धर्म को नीचा दिखाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देना चाहती थी। यानी कि हमारे ही देश में आ रहे हो और आप देखिए अपनी ही आलोचना की जा रही है। अंग्रेजों का एक और उद्देश्य भारतीयों को ईसाई बनाना भी था और मिशनरियों के धर्म परिवर्तन के रवैया तथा कुछ ब्रिटिश अधिकारियों के क्रियाकलापों ने भारतीयों के मन में डर पैदा कर दिया और उनका धर्म खतरे में है। और शारीरिक तथा राजनीतिक अन्याय सहन करना कई बार संभव हो सकता था, परंतु धार्मिक उत्पीड़न सहना बहुत कठिन होता था। आज भी तो आप देखिए कई नेता धार्मिक, आपका धर्म खतरे में है, आपको क्या करते रहते हैं, भड़काते रहते हैं। तो आज अगर आप देखिए कि लोग भड़क सकते हैं तो उस समय क्या रहता होगा। आदिवासियों में तो अभी भी चले जाइए आप लोग, अगर आप देखिए उनकी संस्कृति में आप छेड़छाड़ करते हैं, उनके रहन सहन में आप परिवर्तन की बात करते हैं तो जान लेने पर उतारू हो जाते हैं। इसीलिए उनके क्षेत्र में कभी जाया करिएगा, ध्यान रखा करिएगा। अंग्रेजों के मंसूबे का कंपनी का अध्यक्ष मैग मैगलग्ज के हाउस ऑफ कॉमन्स में दिए गए एक भाषण से स्पष्ट हुआ कि जिसमें उसने कहा था, देव युग देव युग से भारत का विस्तृत साम्राज्य ब्रिटेन को मिला ताकि ईसाई धर्म की पताका भारत के एक छोर से दूसरे छोर तक फहरा सके। स्वतंत्रता सेनानी बहादुर शाह द्वितीय जफर अंतिम मुगल सम्राट। ये पिक्चर आपको शायद दिख रही हो थोड़ी बहुत।
मूर्ति पूजा की आलोचना की जाती थी और हिंदू देवी देवी देवताओं का उपहास उड़ाया जाता था, मजाक उड़ाया जाता था। और आप सभी जानते हैं कि हमारे यहाँ मूर्ति पूजा की जाती है, भगवान की पूजा की जाती है, देवी देवताओं को माना जाता है, लेकिन वो इसका मजाक उड़ा रहे थे, आलोचना कर रहे थे, बुराई कर रहे थे। वीर सावरकर ने यह दर्शाया कि असैनिक और सैनिक ऊंचे पदाधिकारी राम और मोहम्मद का मजाक उड़ाया करते थे। और नव नवीन शिक्षा नीति में धार्मिक शिक्षा की अवहेलना से जनता में असंतोष बढ़ गया और मौलवी और पंडित बेरोजगार हो गए। और स्कूलों में ईसाई धर्म के प्रचार के कारण जनता इनको संदेह की दृष्टि से देखने लगी और पुनः इन स्कूल में सभी जातियों के बालक एक साथ बैठाए जाते थे और जिसके कारण ऊंची जातियों के हिंदू असंतुष्ट थे। आज आप देखिए, अगर आप लोग स्कूलों में देखे होंगे, कई जगह इस तरह की भेदभाव की घटनाएं आती रहती हैं, तो उस समय क्या रहा होगा आप सोच सकते हैं। ब्रिटिश विद्या कार्यालयों को शैतानी दफ्तर के नाम से पुकारा जाने लगा। और आप देखेंगे 1850 में पास किए गए धार्मिक अयोग्यता अधिनियम द्वारा हिंदी हिंदू रीति रिवाजों में परिवर्तन लाया गया और इससे पुत्र को अपने पिता की संपत्ति से वंचित नहीं किया जा सकता है। इस कानून का मुख्य लाभ ईसाई बनने वालों को था और जिससे बहुसंख्यक हिंदुओं की नाराजगी नाराजगी गुस्सा स्वाभाविक था। अगर हम लोग सैनिक कारण की बात करें तो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी अंग्रेज और भारतीय सैनिकों के बीच नस्लवादी भेदभाव रखते थे। एक ही पद पर कार्य करने वाले अंग्रेज सैनिक का वेतन और भारतीय सैनिक की तुलना में कई गुना अधिक होता था। यानी कि कहने का मतलब है कि जो अंग्रेजी सैनिक हुआ करता था उसकी वेतन हमारे भारतीय सैनिक से ज़्यादा हुआ करती थी। इसके अतिरिक्त भारतीय सेना में उच्च पद प्राप्त नहीं कर सकते थे, यानी कि भारतीय सैनिकों को उच्च पद नहीं मिलता था, जबकि नौ सैनिक नौ सीखिए अंग्रेज वरिष्ठ से वरिष्ठ भारतीय सैनिकों का अपमान कर देते थे। क्या करते थे? अपमान करते थे। और आप देखेंगे कि कि भारत में अंग्रेजी साम्राज्य के प्रसार से सैनिकों की सेवा शर्तों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा। अब उन्हें अपने देश से दूर सेवा करनी पड़ती थी और जिसके लिए उन्हें भत्ता भी नहीं मिलता था, एक्स्ट्रा कोई पैसा भी नहीं दिया जाता था। अठारह सौ छप्पन में पारित जनरल सर्विसेज एनलिस्टमेंट एक्ट के अंतर्गत सैनिकों को युद्ध के लिए कहीं भी भेजा जा सकता था और इससे उच्च जातीय हिंदू सैनिकों में रोष फैला, क्योंकि वे समुद्र पर पार जाना धर्म के विरुद्ध मानते थे। यानी कि आप देखिए कि अगर समुद्र को पार करते थे तो हिंदुओं में ये गलत माना जाता था। अठारह सौ चौवन में डाकघर अधिनियम पारित होने के बाद सैनिकों को अपनी डाक भेजने के लिए क्रय करने पड़ते थे, जबकि इससे पूर्व उनके लिए डाक सेवा निःशुल्क रहती थी। यानी कि कहने का मतलब यह है कि आप देखिए कि कहीं सैनिकों की ड्यूटी कहीं और लगी हुई है तो वो अपने पत्र लिख लिख सकते थे परिवार वालों को, और वो आप देखिए निःशुल्क हुआ करता था। लेकिन फिर क्या हुआ कि आप देखेंगे अठारह सौ चौवन के जो डाकघर अधिनियम आया, उनसे कुछ शुल्क लिया जाने लगा उनके डाक भेजने के लिए, तो उसी का भी गुस्सा हो।
और सर्वप्रथम अठारह सौ सत्रह सौ चौंसठ में एक सैन्य विद्रोह हुआ और जिसमें हेक्टर मुनरो ए की एक बटालियन बक्सर के युद्ध में मीर कासिम से जा मिली। 1806 में वेल्लोर का सिपाही विद्रोह हुआ, जहां सिपाहियों सिपाहियों को दाढ़ी मुड़ाने, तिलक लगाने और पगड़ी बांधने पर रोक लगाई गई और चमड़े की कलगी लगी हेड पहनने को कहा गया। और आप देखिए कि ऐसा माना जाता था कि वो चमड़ा है ना, वो हिंदुओं की गाय, मुस्लिमों की आप देखिए सुअर के बना होता था, तो वो भी धार्मिक भावनाएं भड़की। और आप देखते हैं कि दाढ़ी मुड़ाना, मुस्लिमों में दाढ़ी रखने की बात होती थी और हिंदुओं में तिलक लगाने की बात होती थी, पगड़ी सिखों में पगड़ी बांधने की बात होती थी, तो उस पर भी रोक लगा दी गई। 1824 में बैरकपुर में सिपाहियों की सैंतालीसवीं रेजिमेंट ने समुद्री रास्ते से बर्मा जाने से इनकार कर दिया। 1825 में असम के तोपखाने ने विद्रोह कर दिया। 1838 में सोलापुर की एक भारतीय सैन्य टुकड़ी ने भत्ता न मिलने पर विद्रोह कर दिया। और उन्नीस उनतीस मार्च अठारह को चौंतीसवीं रेजिमेंट के सिपाही मंगल पांडे ने एडजू एडजूटेंट बाग की हत्या कर दी और सर्जेंट मेजर ह्यूसन को घायल कर दिया और यहीं से आंदोलन शुरू हो गया। अगर हम लोग इसके तत्कालिक कारण की बात करें, इसे जरूर याद रखिए, कई बार पूछ लेता है। तो अठारह में कंपनी सरकार ने पुराने लोहे वाली ब्राउन बेस बंदूक की जगह एक नई एनफील्ड एनफील्ड राइफल के राइफलों के प्रयोग का निश्चय किया। और इसके बाद ही शीघ्र ही अफवाह फैल गई कि नए राइफलों में प्रयोग किए जाने वाले कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी है और जिसे प्रयोग से पूर्व मुंह से काटना पड़ता है। और इन अफवाहों के सच साबित होने पर हिंदू तथा मुसलमान सैनिकों ने समझा कि अंग्रेज उनका धर्म नष्ट करना चाहते हैं और इस विद्रोह के सूत्रपात का तत्कालिक कारण यही बना। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि गाय और सुअर, गाय हिंदुओं में और सुअर मुस्लिमों में एक पवित्र पशु माना जाता है, ठीक है, और लोग मानते हैं, इनकी पूजा करते हैं। वहीं अगर हम लोग विद्रोह का प्यार प्रारंभ और विस्तार देखें तो अठारह का विद्रोह 10 मई अठारह को मेरठ स्थित छावनी की छावनी की 20 एनआई तथा एलसी की पैदल सैन्य टुकड़ी ने चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग से इनकार कर दिया और यहां से आप देखेंगे इस विद्रोह का प्रारंभ होता है। इसके बाद विद्रोह ने अपने उच्चाधिकारियों की हत्या की और दिल्ली की ओर रवाना हो गए। 11 मई को प्रातः विद्रोहियों ने दिल्ली पर अधिकार कर मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय को पुनः भारत का सम्राट और विद्रोह विद्रोह का नेता घोषित कर दिया। किसे? मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय को। कानपुर में 5 जून अठारह को विद्रोह की शुरुआत हुई और यहाँ पर पेशवा बाजीराव द्वितीय ने के दत्तक पुत्र नाना साहब ने विद्रोह का नेतृत्व किया और जिसमें उनकी सहायता तात्या टोपे ने की। नाना साहब लगातार पराजय को झेलते हुए अंततः नेपाल चले गए और दिल्ली में बयासी वर्षीय बहादुर शाह ने बख्श खा के सहयोग से विद्रोह का नेतृत्व प्रदान किया और 20 सितंबर अठारह को बहादुर शाह ने हुमायूं के मकबरे में अंग्रेज लेफ्टिनेंट डब्ल्यू एस आर हडसन के समक्ष समर्पण कर दिया।
और बहादुर शाह को शेष जीवन रंगून में निर्वासित बिताना पड़ा, वहीं भेज दिया गया था इन्हें और वहीं इनकी मौत हो गई, मृत्यु हो गई। लखनऊ में 4 जून अठारह को विद्रोह की शुरुआत हुई और मेघ बेग, बेगम हजरत महल ने अपने अल्पायु पुत्र ब्रिजेश कादिर को नवाब घोषित किया और लखनऊ स्थित ब्रिटिश रेजिडेंसी पर आक्रमण कर दिया। तो ये इनके नेतृत्वकर्ता जरूर याद रखिएगा। लखनऊ में कौन? बेगम हजरत। लखनऊ के बाद बेगम हजरत महल ने मौलवी अहमदुल्ला के साथ शाहजहांपुर में भी विद्रोह का नेतृत्व प्रदान किया। वे शीघ्र ही पराजित हो गई और भागकर नेपाल चली गई, जहां उनकी गुमनाम मौत हो गई। झांसी में आप देखेंगे 4 जून अठारह को रानी लक्ष्मीबाई के नेतृत्व में विद्रोह की शुरुआत हुई और जिसमें रानी ने रानी ने अंग्रेजों के साथ वीरतापूर्वक युद्ध किया, परंतु झांसी के पतन के बाद रानी लक्ष्मीबाई ग्वालियर की ओर प्रस्थान कर गई। और आप देखेंगे कि ग्वालियर में तात्या टोपे के साथ विद्रोह का नेतृत्व प्रदान किया और अनेक युद्धों में अंग्रेजों को पराजित करने के बाद अंग्रेज जनरल ह्यूरोज से लड़ते हुए सत्रह जून सत्रह जून अठारह को वीरगति को प्राप्त हो गई रानी लक्ष्मीबाई। और रानी लक्ष्मीबाई की अगर आप देखें तो इनका इनकी समाधि ग्वालियर में ही आपको देखने को मिलेगा, फूलबाग में, ठीक है। और तात्या टोपे ग्वालियर के पतन के बाद अप्रैल अठारह में नेपाल चले गए, जहां पर एक जमींदार मित्र मानसिंह के विश्वासघात के कारण वे पकड़े गए और 18 अप्रैल अठारह को उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। यानी कि यहाँ भी इनका भी इन्हें भी दबा दिया गया, इनकी भी हत्या कर दी गई, एक तरह से फांसी दे दी गई। जगदीशपुर में आरा बिहार में वहां के प्रमुख जमींदार कुंवर सिंह ने अठारह के विद्रोह के समय विद्रोह का झंडा फहराया। युद्ध में जख्मी हो जाने के कारण 26 अप्रैल अठारह की को इनकी मौत हो गई। फैजाबाद में अठारह के विद्रोह को मौलवी अहमदुल्ला ने अपना नेतृत्व प्रदान किया। अहमदुल्ला की गतिविधियों से अंग्रेज इतने चिंतित थे कि उन्होंने इन्हें पकड़ने के लिए पचास हजार रुपये का नगद इनाम घोषित किया और 5 जून अठारह को रोहेलखंड की सीमा पर पोवा पोवायान में इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। और आप देखेंगे रोहेलखंड में खान बहादुर खान ने अठारह के विद्रोह का नेतृत्व प्रदान किया। कालांतर में इन्हें पकड़कर भी फांसी दे दी गई। और असम में आप देखेंगे अठारह का विद्रोह के समय वहां के दीवान मणिराम दत्त ने वहां के अंतिम राजा के पोते कंद पेशोर किस को सिंह को राजा घोषित कर विद्रोह की शुरुआत की। शीघ्र ही विद्रोह असफल हुआ और मनीराम को फांसी दे दी गई। कोटा राजस्थान में एक भारतीय सैन्य टुकड़ी ने विद्रोह कर दिया और अंग्रेज एजेंट मेजर वार्टन की हत्या कर विद्रोह किया, परंतु विद्रोह को कुचल दिया गया। उड़ीसा में संभलपुर के राजकुमार सुरेंद्र शाही और उज्ज्वल शाही ने विद्रोह किया था। पंजाब, जिसका अधिकांश हिस्सा विद्रोह से अलग रहा, में उन नौवीं अनियमित सेना घुड़सवार के वजीर खान ने अजनाला में विद्रोह किया। कुल्लू में राणा प्रताप सिंह ने और वीर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया, लेकिन शीघ्र ही इन सबको फांसी दे दी गई।
और दक्षिण भारत में जिसका अधिकांश हिस्सा विद्रोह के समय शांत था कि सतारा और कोल्हापुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कुछ प्रभाव देखने को मिला। और सतारा में रंगोजी बापूजी गुप्ते ने विद्रोह का नेतृत्व किया। और बंगाल, पंजाब, राजपूताना, पटियाला, जींद, हैदराबाद, मद्रास आदि क्षेत्र में क्षेत्र थे जहां पर विद्रोह नहीं पनप सका और जहां के शासकों ने विद्रोह को कुचलने में अंग्रेजी सरकार की मदद की। तो इस, इस विद्रोह में आप देख रहे होंगे कुछ लोग अंग्रेजों की मदद कर रहे हैं, कुछ लोग अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ रहे हैं, विद्रोह कर रहे हैं। जो आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था ना, उसमें कहाँ कौन सा केंद्र रहा है, उस, उस जगह का नेतृत्वकर्ता कौन रहा है या विद्रोही नेता कौन रहा है, और वहाँ जो विद्रोह हुआ था उसे कुचलने का काम किसने किया, दबाने का काम किसने किया। और आप देखिए कि आपके प्रीलिम्स में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, वनडे एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं आपके। तो जे ये आप देखेंगे दिल्ली, दिल्ली में आप देखेंगे बहादुर शाह और जफर वक्त था, और इसे दबाया था किसने, निक, निकलसन और हडसन ने। कानपुर की बात करें तो नाना साहब और तात्या टोपे यहाँ के नेतृत्व करता थे, और इसे दबाने का काम किसने किया था, कुचलने का, कॉलिन कैंपबेल ने। लखनऊ की बात करें तो बेगम हजरत महल और बिरजिस कादिर, और इसे दबाने वाले का नाम क्या था अंग्रेज का, कॉलिन कैंपबेल। ये जरूर याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और वहीं अगर झांसी ग्वालियर की बात करें तो रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे यहाँ के नेतृत्व करता थे और जनरल ह्यूरोज के द्वारा इसे दबाया गया था। जगदीशपुर, यहाँ कुंवर सिंह और अमर सिंह थे नेतृत्वकर्ता या विद्रोही नेता, और मेजर विलियम टेलर यहाँ के दबाने वाले अंग्रेज का नाम था इस विद्रोह को। फैजाबाद मौलवी अहमद अहमदुल्ला और इसे दबाने वाले का नाम था जनरल रेनॉल्ड। इलाहाबाद में लियाकत अली और आप देखें कर्नल नील ने इसे दबाया था। बरेली में खान बहादुर और इसे बेसेंट आय ने दबाया था। मंदसौर में शाहजादा फिरोज शाह, अंत में रंगून निर्वासित कर दिया गया था इन्हें। वहीं असम में अगर आप देखें तो इन्हें यहाँ नेतृत्वकर्ता कौन थी, कंद पेशोर सिंह और मनीरा मनीराम दत्त। उड़ीसा में देखेंगे तो सुरेंद्र शाही, उज्जवल शाही, और कुल्लू में देखें तो राजा प्रताप सिंह और वीर सिंह। कोटा में देखें तो जय जय दयाल और हिरदयाल, ठीक है। गोरखपुर में गजाधर सिंह, मथुरा में देवी सिंह, मेरठ में आप देखेंगे कदम सिंह, गंजाम में राधा कृष्ण दंडसेन, फतेहपुर में अजीमुल्ला। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण चर्बी लगे कारतूसों का प्रयोग था। ये आप देखिए कई बार पूछ लेता है। चर्बी युक्त कारतूसों के प्रयोग के विरोध में प्रथम विद्रोह बैरकपुर छावनी मंगल पांडे द्वारा किया गया था। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत मेरठ से हुई थी और कब हुई थी, दस मई अठारह सौ सत्तावन को। विद्रोह मुख्यतः दिल्ली, कानपुर, जगदीशपुर, बिहार, झारखंड, माफ करिए झांसी, रोहिलखंड, मेरठ, लखनऊ, फैजाबाद, बरेली में केंद्रित रहा है।
और विद्रोह के प्रमुख नेता देखें तो तात्या टोपे हो गए, नाना साहब हो गए, बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मीबाई, मौलवी अहमद शाह, कुंवर सिंह। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय विद्रोही नेता मौलवी अहमदुल्ला की गिरफ्तारी के लिए अंग्रेज सरकार ने पचास हजार रुपये का इनाम रखा था। और आप समझ सकते हैं कि उस समय पचास हजार रुपये बड़ी राशि हुआ करती थी। अंग्रेज जनरल ह्यूरोज ने लक्ष्मीबाई की मृत्यु के बाद उन्हें विद्रोहियों में सर्वोत्तम और सबसे वीर नेता कहा था। ये आप देखिए कथन दे देगा आपको और आपसे पूछेगा किसके बारे में कहा गया था या किसने कहा था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में आरसी मजूमदार ने कहा है कि तथा कहा था कि तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना संग्राम ना तो प्रथम था और आप देखेंगे और ना ही राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम। ये भी आपको कथन दे देगा और पूछ लेगा किसने कहा था। ब्रिटिश सांसद डिजरायली ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह कहा था और वी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सुनियोजित स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी थी। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में पंजाब, राजपूताना, पटियाला, जिंद, हैदराबाद, मद्रास के शासकों ने बिल्कुल हिस्सा नहीं लिया था। बौद्धिक वर्ग, व्यापारी, भारतीय शासक न केवल विद्रोह से अलग रहे बल्कि विद्रोहों को कुचलने में सरकार की मदद की, यानी कि इन लोगों ने अंग्रेजी की मदद, अंग्रेजों की मदद की, उस सरकार की मदद की। इसलिए आप देखिए और जल्दी इस आंदोलन को खत्म कर दिया गया था। तात्या टोपे रामचंद्र पांडुरंग इनका वास्तविक नाम, को मारवाड़ के देशद्रोही राजा मानसिंह की मुखबरी पर अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर फांसी दे दिया था। आपको बता दूं कि देखिए उस समय भले ये कुछ राजा बच गए हों और इन्हें बहुत सारी इनामें मिली हों, लेकिन आज भी स्पेशल बुक्स उठा के देखिए तो सिंधिया को गद्दार कहा जाता है, देशद्रोही कहा जाता है। राजा मानसिंह को आप देखिए देशद्रोही, राजा मानसिंह की मुखबरी पर अंग्रेजों ने गिरफ्तारी पर फांसी दे दी थी। यानी कि आप देखिए राजा मानसिंह के कारण तात्या टोपे पकड़े गए थे। अठारह सौ अंठावन के भारतीय परिषद अधिनियम द्वारा भारत में कंपनी का शासन समाप्त कर दिया गया था और भारत का गवर्नर जनरल वायसराय कहा जाने लगा था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। ये नाम भी याद रखिए लॉर्ड कैनिंग का। भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग ही था, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। ये कुछ पुस्तकें इसी पर लिखी गई हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर। द ग्रेट रिबिलियन ये अशोक मेहता के द्वारा, the crisis of Indian mutiny ए असबाद ए बगावत ए हिंद ये सर सैयद अहमद खान के द्वारा अठारह सौ सत्तावन ये सुरेंद्र नाथ सेन द्वारा लिखी गई सरकारी बुक है। थ्योरीज ऑफ इंडियन मुटिनी mutiny ये आप देखेंगे शशि भूषण चौधरी के द्वारा लिखा गया था। Civil revolution in the Indian mutiny ये आप देखेंगे शशि भूषण चौधरी के द्वारा लिखा गया था। The sepoy mutiny and the revolt of अठारह सौ सत्तावन आर सी मजूमदार के द्वारा लिखा गया था। British paramountcy and Indian renaissance ये आप देखेंगे आर सी मजूमदार के द्वारा लिखा गया था। First war of Indian independence ये वी डी सावरकर ने कहा था। द इंडियन रिवोल्यूशन ये मोहित सेन ने कहा था। यह जरूर पुस्तकों से कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है आपका। अब आप देखते हैं कि ये विद्रोह खत्म हो जाता है कुछ का कुछ समय के बाद, तो इसमें खत्म होने के कारण कौन कौन से रहे उन पर हम लोग बात कर लेते हैं। विद्रोहों के असफलता के कारण कौन कौन से रहे इसमें, तो आप देखेंगे एकता का अभाव। सबसे पहले तो आप देखेंगे इस जो आंदोलन हुआ था, जो विद्रोह हुआ था, इसमें एकता का अभाव देखने को मिला, क्योंकि आप देख रहे हैं कुछ लोग अंग्रेजों की मदद कर रहे हैं, कुछ अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारतीयों में आपसी एकता का अभाव था और यह भी बंगाल के सिपाहियों ने विद्रोह में भाग लिया, किंतु सिख और दक्षिण भारतीय सिपाहियों ने अंग्रेजों की ओर से विद्रोह का दमन भी किया और सिखों में मुगल शासन के पुनरुत्थान का भय उत्पन्न हो गया था। और इसी प्रकार राजस्थान के राजपूत शासक और हैदराबाद के निजाम मराठी शक-, मराठा शक्ति के पुनरुत्थान से भयभीत थे। तो इनकी भी अपनी एक तरह से आप देखिए कुछ हित रहे। शिक्षित भारतीयों का असहयोग, यानी कि कहने का मतलब है कि जो पढ़े लिखे थे उन्होंने भी इस आंदोलन में मदद नहीं की, सहयोग नहीं किया। आधुनिक शिक्षित भारतीयों ने भी विद्रोह को सहयोग नहीं दिया, क्योंकि इनके विचार में विद्रोह का रूप पश्चिमगामी था। यह शिक्षित वर्ग ब्रिटिश शिक्षा व्यवस्था की उपज था और उसकी धारणा बन गई थी कि देश को आधुनिकीकरण की ओर अग्रसर करने में अंग्रेज नेतृत्व प्रदान कर सकते हैं। अब आप देखिए कि एक तरह से सती प्रथा हो, बाल विवाह हो, या आप देखिए बाल हत्या हो, या आप देखते हैं कि बलि की बात होती थी। जब ये इसमें सुधार किया जा रहा था तो जो पढ़े लिखे भारतीय थे उन्हें लगा कि अच्छी सुधार हो रहा है, तो उन्होंने आप देखिए इनकी मदद नहीं की, वो अंग्रेजों की तरफ ही रहे। योग्य नेतृत्व का अभाव, विद्रोह को संचालित करने के लिए कुशल और योग्य नेतृत्व नहीं मिला और विद्रोही नेताओं के बीच आपसी मतभेद ने भी विद्रोह को कमजोर बना दिया। जैसे मुगल शासक और सेना प्रमुख में विवाद, बेगम हजरत महल और मौलवी अहमदुल्ला का आपस में विवाद, नेताओं के स्वार्थ और संकीर्ण दृष्टिकोण ने विद्रोह को कमजोर जोरियों को उजागर कर दिया। जॉन लॉरेंस ने ठीक ही कहा था कि अगर उनमें विद्रोहियों में से एक भी योग्य नेता निकला होता तो हम सदा के लिए हार जाते। और आप देखेंगे एक और, उनके बाद जैसे रानी लक्ष्मीबाई लड़ रही थी, वो शहीद हो जाती हैं, तो उनके बाद आगे का नेतृत्व करने के लिए कोई नहीं था, तो इस तरह का अभाव भी देखने को मिलेगा। और आपसी आप देखिए ग्वालियर वहीं आप देखिए अंग्रेजों के साथ खड़ा हुआ था, झांसी आप देखिए विद्रोह कर रहा था, अंग्रेजों से लड़ रहा था।
ब्रिटिश सैनिक श्रेष्ठता। विद्रोहियों की विफलता का अन्य प्रमुख कारण था अंग्रेजों के पास श्रेष्ठ सैन्य साजो सामान का था और विद्रोहियों का सैनिक साजो सामान अंग्रेजों के सैनिक साजो सामान की तुलना में निम्नतर कोटि के थे और अंग्रेजी सेना की श्रेष्ठता देखकर अधिकांश सैनिक अपने गांव वापस लौट गए। अब आप देखिए कि उनके पास तो बंदूकें आ चुकी थी और आप देखिए कि हमारे यहाँ तलवारें तीर ही थे, तो इसलिए भी हम लोग उनसे पिछड़े हुए थे। और आप देखिए विद्रोही नेताओं में ठोस कार्यक्रम का अभाव। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान विद्रोहियों ने कुछ समय के लिए ब्रिटिश सरकार और शासन प्रणाली को उखाड़ फेंका, लेकिन उसके बदले वैकल्पिक व्यवस्था के लिए उनके पास कोई ठोस कार्यक्रम नहीं था। उनके पास शासन व्यवस्था की कोई दूरदर्शी योजना भी नहीं थी और इस कारण उन्हें पुरानी सामंती व्यवस्था का आश्रय लेना पड़ा। और कुछ भारतीय वर्गों का अंग्रेजों का समर्थन, कृषकों के कुछ वर्गों, अधिकांश देसी रियासतों के शासकों ने जो ब्रिटिश शासन से लाभान्वित थे, उन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया, उनकी मदद की। और उपयुक्त कारणों के अलावा अंग्रेजों की अनुशासित सेना, कुशल नेतृत्व, सुदृढ़ संचार व्यवस्था आदि ने विद्रोह को दबाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो ये रहे असफलता के कारण। अब विद्रोह के परिणाम क्या मिले हैं उन्हें भी देख लीजिए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने ब्रिटिश शासन प्रणाली और उसकी नीति में प्रत्यक्ष रूप से तीन महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। कौन-कौन से परिवर्तन हैं? विद्रोह के बाद भारतीय सरकार, भारतीय सरकार का नियंत्रण अंतिम रूप से क्राउन ब्रिटिश राजमुकुट के अधीन हो गया। अगस्त अठारह सौ अंठावन में भारत के बेहतर शासन के लिए एक कानून an act for the better governance of India pass किया गया और इस अधिनियम में कहा गया भारत सर्वोच्च सत्ता द्वारा भारत सर्वोच्च सत्ता द्वारा तथा सर्वोच्च सत्ता के नाम पर शासित होगा। यह शासन एक प्रमुख ब्रिटिश सरका-, सरकारी राज्य सचिव द्वारा होगा और जिसकी सहायता पंद्रह सदस्यों की परिषद करेगी और साथ ही भारत के गवर्नर जनरल को वायसराय राजप्रतिनिधि की नवीन उपाधि दी गई और भारत की सरकार को ग्रेट ब्रिटेन की सर्वोच्च सत्ता के अधीन लाने की घोषणा की गई। लॉर्ड कैनिंग ने एक नवंबर कब? एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में आयोजित एक दरबार में इसे सामग्री का घोषणा पत्र द क्वींस प्रोक्लामेशन आप देखेंगे के नाम से जाना जाता है। और इस घोषणा पत्र को भारतीय जनता का महान अधिकार पत्र मैग्ना कार्टा माना गया है और इसके द्वारा भारतीय राजाओं के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा की गई संधियां और पाबंदियों को वैध ठहराया गया। देसी रियासतों के शासकों के अधिकारों, अधिकारों, प्रतिष्ठा और सम्मान का आदर करने का वचन दी, दिया गया। भारत की प्राचीन धार्मिक क्रियाओं, रस्मों और प्रथाओं के प्रति उचित ध्यान देने का वादा किया गया। दूसरों के राज्य में अनाधिकार हस्तक्षेप द्वारा भारत में ब्रिटिश राज्य के विस्तार की संपूर्ण इच्छा का को अस्वीकार किया गया। यानी कि आप देखिए अंग्रेजों ने कुछ सुधार किए, झुके भी वो अंग्रेज। ब्रिटिश नागरिकों की हत्या के आरोप में दंडित हुए और होने वाले अपराधियों को छोड़कर शेष सभी अपराधियों को सामान्य राजकीय क्षमा प्रदान की गई। न्याय, उदारता और धार्मिक सहिष्णुता की नीति की घोषणा की गई और सरकार को आदेश दिया गया कि वह भारतीय के भारतीयों के धार्मिक विश्वास या पूजा में हस्तक्षेप से बचें।
और यह घोषणा की गई कि सभी, चाहे वे किसी भी नस्ल या धार्मिक विश्वास के हों, निष्पक्षता से नौकरी के पदों पर नियुक्ति हो सके सकते हैं, बशर्ते वे अपनी शिक्षा, क्षमता और ईमानदारी के द्वारा उन पदों के कर्तव्य को उचित रूप से निभाने में समर्थ हों। आप देखिए कि एक तरह से अभी जो भेदभाव किया जा रहा था ना नौकरी में, उसमें भी सुधार करने की बात की गई है। फिर आप देखेंगे सेना का पूर्ण रूप से पुनर्गठन किया गया, क्योंकि इसी ने विद्रोह का सूत्रपात किया था। और आप देखेंगे कि अठारह सौ तिरानवे में तक प्रेसिडेंसी सेनाएँ पूर्णतः अलग रखी गईं और यूरोपीय सैनिकों की संख्या में विस्तार किया गया, बढ़ावा किया गया। अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ अंठावन में सरकार ने सैन्य पुनर्गठन के लिए पील कमीशन की नियुक्ति की। किसकी? पील कमीशन की। और आप देखेंगे कि जिसने, जिसके अनुसार यूरोपीय तथा भारतीयों का सैन्य अनुपात निश्चित किया गया। बंगाल में एक अनुपात दो और मद्रास और बंबई में एक अनुपात तीन रखा गया। सैन्य क्षेत्रों में अंग्रेजों ने सिख, गोरखा और पठान को प्रमुख स्थान दिया गया, जबकि बिहार, अवध और मध्य भारत के क्षेत्र से सैनिकों को लेना बंद कर दिया गया। यानी कि आप देखिए जिन्होंने इनकी मदद की हुई थी उन्हें यहाँ क्या एक इनाम के रूप में दिया जा रहा है, क्या इनाम दिया जा रहा है। इस सैन्य पुनर्गठन का मुख्य उद्देश्य सेना में भारतीयों की संख्या घटाकर उनकी आपसा आपसी एकता को भी नष्ट कर दिया। तो ये भी बात है। और ब्रिटिश सरकार ने अब भारतीय राज्य के प्रति एक नया रुख अख्तियार किया और इन राज्यों को अब से ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश क्राउन की, ब्रिटिश क्राउन की प्रभुत्व सत्ता, प्रभु सत्ता स्वीकार करनी पड़ी और वे एक ही कार्य के अंग समझे जाने लगे। और विद्रोह का एक अप्रत्यक्ष परिणाम भारतीय राजनीति में चरमपंथ गरम दल का उद्भव भी हुआ। विद्रोह के, विद्रोह के दौरान घटित घटनाओं ने कुछ भारतीयों और भारत में रहने वाले अंग्रेजों के मन में शत्रुता की भाव, भावना पैदा कर दी। यह भावना नस्लवादी भेदभाव के कारण और भी प्रज्वलित हुई। और विद्रोह के पश्चात कैनिंग के समय में अठारह सौ इकसठ का Indian council act, Indian high court act, Indian civil services act और आर्मी एमल, एमलगमेशन स्कीम पारित की गई। तो ये भी याद रखिएगा, तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। आप विद्रोह का महत्व अगर हम लोग देखें कि इसका महत्व क्या रहा है, तो आप देखेंगे, क्या देखेंगे विद्रोह का महत्व, तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की विफलता ने भारतीयों को इस बात का एहसास करा दिया कि सिर्फ शक्ति के बल पर अंग्रेजी शासन से मुक्ति नहीं मिलेगी और बल्कि इसके लिए सभी वर्गों, वर्गों के सहयोग और समर्थन की आवश्यकता है। पहली बार उत्तर भारत के किसानों ने बड़े पैमाने पर विद्रोह में भाग लिया और इस प्रकार हिंदुओं और मुसलमानों ने अप्रत्यक्ष अप्रत्याशित एकता का प्रदर्शन किया। कंधे से कंधा मिलाकर अंग्रेजी दास्ता से मुक्ति का प्रयास भी किया और इस विद्रोह से भारतीयों में राष्ट्रीय भावना का बीजारोपण हुआ। यानी कि इनकी समझ में आने लगा कि हम लोग अगर अलग अलग होकर लड़ेंगे तो अंग्रेजों को कभी बाहर का रास्ता नहीं दिखा सकते हैं, हमें कभी आज़ादी नहीं मिल सकती है। विद्रोह के अगर हम लोग स्वरूप की बात करें कि इसका स्वरूप क्या रहा है, तो इसके बारे में भी जान लीजिए आप लोग। अठारह के विद्रोह के स्वरूप के बारे में कोई स्पष्ट विवरण नहीं मिलता है, क्योंकि इस संदर्भ में जितने लेखक हैं लगभग उतने ही विचार हैं और इस प्रकार यह एक विवाद का विषय बना हुआ है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो अपने लेखक रहे हैं ना, वो अपने अपने हिसाब से उन्होंने लिखा है इसे, इसके बारे में बताया। भारतीय और ब्रिटिश विद्वानों एवं इतिहासकारों ने विद्रोह के स्वरूप में विषय स्वरूप के विषय में भिन्न भिन्न मत प्रकट किए और के माल मालिसन, ट्रेविलियन, लॉरेंस, होमजे जैसे ब्रिटिश इतिहासकारों ने जो साम्राज्य के प्राकृतिक पक्षपाती थे उसे केवल सैनिक विद्रोह इन्होंने माना। और कुछ भारतीय विद्वानों के, के विचार में भी एक सैनिक विद्रोह था। कुछ विद्वानों ने इसे ईसाइयों के विरुद्ध धार्मिक युद्ध की संज्ञा दी और कुछ तो इसे पश्चात एवं पूर्वी सभ्यता तथा संस्कृति के बीच संघर्ष का नाम भी दिया इन्होंने। कुछ ब्रिटिश विद्वानों के अनुसार यह हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र था और आप देखेंगे कि जिसके जिसके द्वारा अंग्रेजी राज्य को उखाड़ फेंकने का प्रयास किया गया। कुछ राष्ट्रवादी भारतीय इतिहासकार इसे सुनियोजित राष्ट्रीय आंदोलन का सूत्रपात भी मानते हैं कि यह सुनियोजित राष्ट्रीय आंदोलन था। ऐसा नहीं है कि भारतीय ही इसे राष्ट्रीय विद्रोह मानते हैं। ब्रिटिश रूढ़िवादी दल के नेता बेंजामिन, कौन? बेंजामिन डेजरिली भी इस बात को से सहमत थे, लेकिन टी आर होम्स जैसे कुछ ब्रिटिश इतिहासकारों इतिहासकार भी हैं जो इसे जातीय संघर्ष के रूप में रूप देने से भी नहीं हिचकते और वे इस विद्रोह को बर्बरता और सभ्यता के बीच संघर्ष बताते हैं और जिनसे संकीर्ण जाति भेद और जातीय श्रेष्ठता की गंध आती है। यानी कि इन्होंने अपने हिसाब से बताया है, समझ रहे हैं आप लोग। और दो आधुनिक विशिष्ट भारतीय इतिहासकार जैसे डॉक्टर आर सी मजूमदार और डॉक्टर एस सेन के बीच विद्रोह को लेकर मतभेद रहा है। और मजूमदार ने इसे स्वतंत्रता संग्राम बनाने से इनकार किया, मानने से इनकार किया, क्योंकि विद्रोह ने भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न रूप धारण किया। और वहीं अगर हम डॉक्टर सेन की बात करें तो आप देखेंगे सेन ने इस आधार पर इस विद्रोह को स्वतंत्रता संग्राम मानने के लिए तैयार होते हैं कि क्रांतियां प्राय एक छोटे से वर्ग से प्रारंभ होती हैं और जिसमें जनता का समर्थन होता भी है और नहीं भी होता है।
और आप देखेंगे लेकिन कुछ आधुनिक लेखकों लेखकों ने निष्कर्ष निकाला है यह विद्रोह ना तो पूर्णतः संगठित राष्ट्रीय आंदोलन था और ना ही स्वतंत्रता संग्राम ही। यह मात्र सैनिक विद्रोह भी नहीं था। यद्यपि यह सैनिक उपद्रव के रूप में आरंभ हुआ था और जिससे कुछ ऐसे असंतुष्ट नरेशों और जमींदारों ने लाभ उठाया जिनके हित नई राजनीतिक व्यवस्था से टकराते थे, और इन नरेशों जमींदारों ने अपने इलाके में इसे जन विद्रोह का स्वरूप प्रदान किया और विशेषकर बिहार, अवध और रोहिल खंड की बात हो रही है, तो ये भी याद रखिएगा। और विद्रोह का स्वरूप अखिल भारतीय कभी नहीं था, क्योंकि आप देखिए सभी जगह ये नहीं इसका एक तरह से केंद्र बने, ना ही ये फैला। और विद्रोह विद्रोह का स्वरूप स्थानीय ही रहा है, कुछ अंशों में यह सीमित और इसका संगठन कमजोर था। इसे संचालित करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर कोई नेता भी नहीं था। आप देखिए कोई, आप देखिए गांधी जैसा कोई नेतृत्व करता भी तो नहीं था, समझ रहे हैं। सैनिक सैनिक स्तर पर भी ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध सभी सैनिकों ने विप्लव में भाग नहीं लिया। कई अवसरों पर देखा गया कि प्रमुख भारतीय नरेशों यानी राजाओं और आप देखेंगे कि सरदारों ने ही नहीं बल्कि भारतीय सैनिकों ने भी विद्रोह के दमन में अंग्रेजों का साथ दिया। ह्यूरोज ने कहा कि विद्रोहियों में झांसी की रानी के अलावा कोई वीर नेता नहीं था। इसका अर्थ यह नहीं है कि उस समय भारत में ऐसे शासकों की कमी थी, बल्कि यह यह है कि इस तरह के शासकों ने विद्रोह में भाग नहीं लिया। सिंधिया, गायकवाड़, होलकर आदि ने इस संघर्ष में भाग नहीं लिया, जबकि उस समय ये भारतीय शक्ति के केंद्र भी थे। एक अवसर पर कैनिंग ने कहा था कि यदि सिंधिया भी विद्रोह में सम्मिलित हो जाए तो मुझे कल ही बिस्तर गोल करना पड़ेगा, यानी कि भागना पड़ता। और विद्रोह की एक विशेष बात यह भी थी कि विद्रोहियों के विभिन्न दलों में संगठन उद्देश्य एक दूसरे से भिन्न थे और ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी इस विद्रोह को सिपाही विद्रोह घोषित किया गया था। और वास्तव में क्षेत्रीय होने के बावजूद विद्रोह का प्रभाव व्यापक था और इसमें भारत के अनेक वर्गों वर्गों की सहभागिता भी रही है। दो भारतीय इतिहासकार बी डी सावरकर और अशोक मेहता ने इसे भारतीय स्वतंत्रता संग्राम भी कहा है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम भी कहा है। और इस विद्रोह के लिए केवल सैनिकों की सैनिक ही उत्तरदायी नहीं थे, बल्कि कृषक कृषकों और उच्च वर्गों में भी अंग्रेजों के प्रति एक आम असंतोष था। और आप देखेंगे समग्रता यह कहा जा सकता है कि यह विद्रोह मध्ययुगीन व्यवस्था से अपने को बचाने और अपनी खोई हुई मर्यादा प्राप्त करने का अंतिम प्रयास था। राजा और जमींदार इस बात इस जमात के नेता थे और यह मोटे तौर पर एक राजनीतिक आंदोलन था जिसका उद्देश्य भारत में भारत से विदेशी शासन को दूर करना था। हाल ही में भारत सरकार द्वारा भी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम स्वीकार कर लिया गया और इस विद्रोह के 150 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में 2007 को विद्रोह के स्मृति वर्ष के रूप में भी मनाया गया था। तो इसके बाद भी याद रखिएगा आप लोग, रखोगे या नहीं?
देखिए ये व्यक्ति हैं और इनके कथन है, इनके बारे में आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है कि इनसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा। कई बार कथन दे देता है, बोल देता है कि ये किसने कहा था, इसके बारे में ये किसने कहा, समझ रहे हैं आप लोग। तो कई बार जैसे आप देखिए, यह केवल एक सैनिक विद्रोह था, ये किसने कहा माना? सर जॉन लॉरेंस और सीले ने ये कहा था कि यह केवल एक सैनिक विद्रोह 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 था। और ई आर रिज ने क्या कहा था? यह धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध विद्रोह था। जे जी मेडले ने क्या कहा था? इसे जातियों का युद्ध कहा था। टी आर होम्स ने इसे बर्बरता तथा सभ्यता के मध्य युद्ध बताया था। आउट्रम और टेलर ने इसे हिंदू मुस्लिम षड्यंत्रों का परिणाम बताया था। ईसाई मिशनरियों मिशनरिया इसे ईश्वर द्वारा भेजी गई विपत्ति बताया। Benjamin Disraeli House of Commons में बोलते हुए इसे एक राष्ट्रीय विद्रोह इन्होंने माना था। तो अंग्रेजों के भी विचार आप देखिए अलग अलग थे। अब बात आती है कि अठारह की क्रांति हुई, उसके बाद क्या हुआ, अंग्रेजों की जो नीति रही है इसमें क्या परिवर्तन हुआ, तो उस पर भी बात कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि उनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अठारह के विद्रोह को पूर्ण रूप से कुचल दिया गया, किंतु इस विद्रोह ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की जड़ों को हिला के रख दिया था और अब अंग्रेजों को यह सोचने के लिए विवश होना पड़ा था कि भारत के शासन के संबंध में उनको कुछ नवीन नीतियों का अनुसरण करना होगा। और विद्रोह के समय लॉर्ड क्रॉमर ने अंग्रेज युवकों को यह सुझाव दिया था कि वे उस विद्रोह का अध्ययन कर, करके उसके कुछ सीखने का प्रयत्न करें, क्योंकि इससे अनेक चेतावनियां छिपी हुई हैं। और इसके अतिरिक्त विद्रोह के उपरांत पश्चिम के अनेक साम्राज्य और पूंजीपति देशों ने, जिसमें जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका भी सम्मिलित थे, अंग्रेजों के उपनिवेशों और अर्ध उपनिवेशों को अंतर्राष्ट्रीय मंडियों में राजनीतिक व्यापारिक स्थिति को चुनौती देने का प्रयत्न किया। और इस परिवर्तित परिदृश्य ने ब्रिटेन को इस बात के लिए बाध्य बाध्य किया कि वह भारत पर अपने नियंत्रण को और सुदृढ़ करें। और भारत पर नियंत्रण बनाए रखने के तरीकों तरीके तो पहले ही विकसित हो चुके थे, अब उनको और सुदृढ़ बनाकर मजबूती से लागू करने की रणनीति पर भी अमल किया। एक बात और आपको बता दूं, आपने देखा होगा कि अभी हमारे देश में एक किसान आंदोलन हुआ था, एक लंबे समय तक आपने देखा है कि वो आंदोलन चला भी है। आप सभी जानते हैं, कई लोग कहते हैं कि उससे कुछ फायदा नहीं हुआ किसानों को। मैं कहता हूं कि देखिए उससे फायदा भी हुआ है। कई किसानों को आप देखिए जिन्हें मालूम नहीं था कि एमएसपी क्या होता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है, एक कृषि कानून क्या है, किसानों की क्या क्या समस्या है, उनके बारे में किसानों को मालूम चला। और आप देखिए उस किसान आंदोलन से भी सीखा जा सकता है कि अगर शांतिपूर्ण तरीके से आप अगर आंदोलन करते हैं तो उसमें सफलता पाई जा सकती है। और किसान आंदोलन ने ये करके दिखाया भी है और उस सरकार को आप देखिए झुकाया है, जो सरकार कभी झुकने का नाम ही नहीं लेती है, समझ रहे। तो ये भी याद रखिएगा।
और आप देखेंगे कि प्रतिक्रियावादियों और स्वार्थी लोगों लोगों को संरक्षण प्रदान करके उन्हें उन्हें प्रोत्साहन दिया गया और ताकि ब्रिटिश साम्राज्य के प्रति उनकी स्वाम, स्वामी भक्ति बनी रहे। यानी कि आप देखिए जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया उन्हें कुछ इनाम दी गई, सीधी से कहिए आप लोग। कालांतर में यही वर्ग भारत में ब्रिटिश राज्य के मजबूत स्तंभ के रूप में उभर कर सामने आया और फूट डालो और शासन करो की नीति का नियमित और निरंतर रूप से अनुपालन किया गया। कि आप देखिए कुछ लोगों को हमारे अपने अंदर आप पास बुलाइए, अपने पास खींचिए और कुछ को फूट बाहर कर दीजिए, यानी कि दोनों समुदाय में आप देखिए धर्मों में फूट डली रहे, ये भी इन्होंने किया। भारत पर नियंत्रण बनाए रखने के लिए इसे एक अचूक हथियार के रूप में प्रयोग किया जो अत्यंत प्रभावशाली सिद्ध हुआ और सभी सैनिक तथा प्रशासनिक उच्च पदों पर केवल यूरोपीय लोगों की नियुक्ति करके प्रशासन पर कड़ा नियंत्रण रखा गया। यानी कि आप देखिए जो बड़े बड़े पद थे उन पर केवल यूरोपीय और अंग्रेजों की ही नियुक्ति की गई, तो ये भी देखने को मिला। एक नवंबर अठारह के महारानी विक्टोरिया की घोषणा के अनुसार उस तिथि से भारत का शासन ब्रिटिश क्राउन ताज तथा ताज या सर्वोच्च सत्ता के अधीन हो गया और ब्रिटिश क्राउन के अधीन भारत में अपनाई गई नीतियों के प्रमुख लक्षण इस तरह से रहे हैं। किस तरह से रहे? साम्राज्य विस्तार में शिथिलता। साम्राज्ञी की घोषणा में देसी रियासतों के नरेशों को विश्वास दिलाया गया था कि उनकी सीमा सीमाओं से कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी और देसी रियासतों को अंग्रेजी राज्य में मिलाने की नीति को समाप्त कर दिया गया और इस घोषणा के फलस्वरूप डलहौजी द्वारा साम्राज्य विस्तार के लिए अपनाए गए विपगत के सिद्धांत का अंत हो गया और अब भारतीय नरेशों यानी कि राजा के गोद लेने के अधिकार को मान्यता प्रदान की गई। गोद लेने का मतलब आप देखिए उन्होंने अगर किसी अपना एक तरह से आप देखिए कि उम्मीद अपना एक तरह से उत्तराधिकारी किसी और को बना दिया गया, गोद ले लिया किसी बच्चे को, तो उसे भी मान्यता देंगे कि हाँ ये राजा का ही उत्तराधिकारी होगा। और इससे देश नरेश देसी नरेश संतान ना होने की दशा में अपने राज्य के छीन जाने के भय से मुक्त हो गए, यानी कि अब वो किसी को भी अपना उत्तराधिकारी बना सकते थे एक तरह से। भारतीयों का आर्थिक शोषण सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारण एक युग समाप्त हुआ था, किंतु इसी के दौरान एक नवीन युग का सूत्रपात हुआ और अंग्रेजों ने साम्राज्य विस्तार की नीति को त्याग दिया, किंतु उसके स्थान पर उन्होंने अपना ध्यान भारत के आर्थिक शोषण की तरफ लगा दिया। और अंग्रेजों को अब भारत के सामंतों से कोई खतरा नहीं रह गया था, क्योंकि वे सब तो अब ब्रिटिश साम्राज्यवाद और उसके प्रशासन के निष्ठावान अनुयायी बन गए थे। और 19वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में तो उन्हें चुनौती देने वाला भारत का वह उदारवादी शिक्षित वर्ग था जिसे जिसने जॉन स्टुअर्ट मिल तथा अन्य अंग्रेजी उदारवादियों के दर्शन का अध्ययन किया था।
और उदारवादी कहने का मतलब है कि आप देखिए हाथ जोड़कर प्रार्थना पत्र लेकर अपनी बातों को रखना। ब्रिटिश में, ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप जो अतिरिक्त उत्पादन हो रहा था उसकी खपत के लिए तथा वहां के उद्योगों के लिए कच्चे माल की प्राप्ति हेतु ब्रिटिश शासित भारतीय विशाल भूखंड अत्यधिक लाभदायक सिद्ध हुए। अब आप देखिए कि वहां औद्योगिक क्रांति हुई तो यहाँ से सामान ले, ले जाया जाने लगा और आप देखिए कि वहाँ उसका उपयोग किया जाने लगा, उसे बनाया जाने लगा और फिर आप देखिए भारत वापसी बाजार के रूप में बदल दिया। यहाँ मान लीजिए कि आप देखिए कि सूती जा, एक तरह से आप देखिए कपास जा रहा है इंग्लैंड, ठीक है, ब्रिटेन में, और आप देखिए कि वहाँ से कपड़ा बन के आ रहा है, उसे भारत में बेचा जा रहा है। एक तरह से भारत के संबंध में आर्थिक नीतियाँ लंकाशायर के उद्योगपतियों तथा ब्रिटिश व्यापारियों के हित में बनाई जाती थी और जिसके फलस्वरूप भारत में बेरोजगारी, भारत में बेरोजगारी और दरिद्रता और भुखमरी जैसी विकट समस्याएं उत्पन्न हुई। क्या हुई? समस्याएं भी हुई, तो ये भी बात थी। और आप देखेंगे कि भारतीयों को योग्यता अनुसार पद देने का आश्वासन दिया गया। सम्राज्ञी की घोषणा में भारतीयों को यह भी आश्वासन दिया गया कि वह चाहे किसी भी जाति या धर्म के हों, उन्हें उनकी शिक्षा, योग्यता और ईमानदारी के कारण राज्य सेवा में उस पद पर नियुक्त कर दिया जाएगा जिसके लिए वे योग्य पाए जाएंगे। और इन पदों पर आप देखेंगे और आप देखेंगे इन, इन पदों पर नियुक्तियां बिना किसी पक्षपात के की जाएंगी। अब यानी कि कहने का मतलब है कि नौकरियों में भी कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। घोषणा ये भी की गई कि आश्वासन को पूरा करने के लिए सन 1861 में भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिनियम पारित किया गया और जिसके अंतर्गत प्रत्येक वर्ष लंदन में एक प्रतियोगी परीक्षा आयोजित करने की व्यवस्था की गई और इस परीक्षा के लिए ऐसे नियम बनाए गए और यह उच्च पद भारतीयों के लिए नहीं बल्कि अंग्रेजों के लिए सुरक्षित होकर रह गए। यानी कि आप देखिए उन्होंने कहा लेकिन फिर भेदभाव शुरू हो गया। भारतीय प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी को सने सने बढ़ावा देना, यानी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह होने का एक प्रमुख कारण था कि शासित, शासित की मत उचित संपर्क न होने के कारण शासितों में अविश्वास की भावना उत्पन्न होना माना गया था। और सर वार्टले, वार्टले फरेरे ने 1860 में अपनी प्रसिद्ध टिप्पणी में इस बात पर जोर दिया था कि भारतीयों को विधान परिषदों का सदस्य बनाया जाना चाहिए और यह विचार किया गया कि भारतीयों का विधि निर्माण में भागीदारी के कारण शासक वर्ग को शासित वर्ग की भावनाओं के विषय में उचित जानकारी रहेगी और इस प्रकार दोनों के मध्य अविश्वास उत्पन्न नहीं होगा। और इस प्रकार सन 1861 में कि भारतीय परिषद अधिनियम द्वारा भारत में प्रतिनिधि सभा प्रारंभ हो चुक हो सकी। फिर आप देखें भारतीय सेना का पुनर्गठन। सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भारतीय सेना ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और उसका पुनर्गठन नस्लीय और जातीय आधार पर किया गया ताकि एक संप्रदाय के विरुद्ध दूसरे संप्रदाय से बनी सेना का प्रयोग प्रभावशाली ढंग से किया जा सके। आप लोग देखिए गलत वे में मत लीजिए, लेकिन समझ सकते हैं कि देखिए आज आप लोग हिंदू मुस्लिम की राजनीति देख रहे हैं ना, उसी तरह से आप सोचिए कि अंग्रेजों ने भी फूट डालो राज करो की नीति अपनाई।
सन 1861 में की सेना संबंधी कानून के द्वारा कंपनी की सेना को ब्रिटिश क्राउन ताज की सेना में मिला दिया गया और अठारह के भारतीय सेना में यूरोपियों की संख्या चालीस हजार थी और इसे बढ़ाकर आप देखेंगे पचहत्तर हजार कर दी गई, जबकि भारतीय सैनिकों की संख्या दो लाख पंद्रह हजार की संख्या को घटाकर एक लाख चालीस हजार कर दी। यानी कि अब उन्हें ऐसा लगने का लगा कि भारतीय ज़्यादा सैनिक होंगे अगर, तो आप देखिए कि वो उनके लिए खतरा बन सकते हैं, तो उनकी संख्या घटाई गई और अपने यूरोपियों की संख्या बढ़ाई गई। नीति यह रखी गई कि बंगाल प्रेसिडेंसी में यूरोपियों तथा भारतीय सैनिकों का अनुपात एक अनुपात दो और बंबई मद्रास प्रेसिडेंसी में यह अनुपात एक अनुपात तीन रखा गया। तोपखानों पर केवल यूरोपियों का अधिकार रहा और सेना के सभी उच्च पद, बड़े पद केवल यूरोपियों को ही दिए गए। और यह स्थिति स्थिति यह थी कि सन 1917 तक किसी भी भारतीय को सेना से संबंधित किंग्स कमीशन की योग्य नहीं समझा गया और एक अंग्रेज एक अंग्रेज रंगरूट नया सिपाही को एक भारतीय वायसराय कमीशन प्राप्त सैनिक अधिकारी को से श्रेष्ठ माना जाता था। यानी कि आप देखिए इन्हें अभी भी भेदभाव देखने को मिल रहा है, यानी कि भारतीय सैनिकों के साथ भेदभाव किया जा रहा है। आगे आप देखेंगे क्या देखेंगे आगे, परंपरागत भारतीय रीति रिवाजों को सम्मान देने का आश्वासन दिया गया। अब देखिए सरकारें भी तो आश्वासन देती हैं, लेकिन कितना करती हैं ये आप सभी जानते हैं। समराग्री की घोषणा द्वारा भारत द्वारा भारतीयों को यह विश्वास दिलाने का प्रयत्न किया गया कि भारतीयों के हृदय में अपने पूर्वजों से प्राप्त भूमि के प्रति जो ममत्व है उसे ताज ताज अवगत है और उसका सम्मान करती है और वो भूमि से संबंधित समस्त अधिकारों को उस राज्य की न्यायोचित मांगों को ध्यान में रखते हुए रक्षा करना चाहती है। अतः ताज की इच्छा है कि सामान्यता कानून बनाने और व्यवहार में लाते समय भारत की प्राचीन परंपराओं का प्रयोग हो तथा रीति रिवाजों द्वारा का उचित ध्यान रखा जाए और इस प्रकार कंपनी के शासनकाल में जो परंपराएँ तथा रीति रिवाजों से हस्तक्षेप किया गया था वह बंद हो गया। फूट डालो राज, फूट डालो शासन करो की नीति। एक ओर तो अंग्रेजों ने विखंडित भारत को एकता के सूत्र में बांधा और दूसरी ओर उन्होंने ही फूट डालो तथा शासन करो की नीति के अंतर्गत इसकी परंपरागत एकता का अंत करने का प्रयत्न भी किया। भारत में अंग्रेजों ने उद्योग विकसित नहीं होने दिए और इसका परिणाम यह निकला कि शिक्षित बेरोजगारों को सरकारी नौकरियों में आना पड़ा और आप देखें कि वहाँ उनका कुछ इस तर, इस प्रकार प्रशिक्षण हुआ कि वे स्वयं को भारतीय साधारण जनता से अलग मानने लगे और पश्चिम का अंधाधुंध अनुसरण करने लगे। यानी कि आप देखिए उन्हें पश्चिम अच्छा लगने लगा, यूरोपीय अच्छे लगने लगे। पंडित नेहरू के अनुसार क्योंकि इनको अपने अंग्रेज अधिकारियों के सामने बहुधा झुकना पड़ता था और कभी-कभी अपमान भी सहना पड़ता था, तो उसके बदले में यह साधारण जनता से दुर्व्यवहार कर करके अपने अहं को तुष्ट करते थे। एक तरह से आप देखिए कि वही कि पुलिस वालों को आपने देखा होगा कि नेता उल्टा सीधा बोलते रहते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं फिर वो आप देखते होंगे रेडी लगाने वाले, ठेला लगाने वाले, टैक्सी ठेला रिक्शा चलाने वालों पर गुस्सा निकालते रहते हैं। तो उसी तरह से आप समझ सकते हैं। अंग्रेज एक जाति को दूसरी जाति के विरुद्ध, मुसलमानों को हिंदुओं के विरुद्ध, उच्च जातीय हिंदुओं को निम्न जातीय हिंदुओं और सिखों के विरुद्ध भड़काते रहे। देखिए सभी उदाहरण इसलिए होते हैं कि आप लोग बेहतर समझ पाए, समझ रहे हैं आप लोग। और हिंदुओं तथा मुसलमानों के मध्य वैमनस्य उत्पन्न करने की नीति। सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद अंग्रेजों ने हिंदुओं तथा मुसलमानों के बीच वैमनस्य उत्पन्न करने की नीति अपनाई। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मुसलमानों ने दिल खोलकर विद्रोहियों का साथ दिया और दक्षिण भारत जहां उनकी संख्या बहुत कम थी वहां भी उन्होंने अठारह सौ सत्तावन और अठारह सौ उनसठ के मध्य अंग्रेजों के विरुद्ध षड्यंत्र रचे। और विद्रोह के दमन के बाद सरकार ने हिंदुओं की अपेक्षा मुसलमानों के प्रति कड़ा रुख अपनाया कि आप देखिए कि हिंदुओं और मुस्लिमों में खाई बन सके। अनेक मुसलमान विद्रोहियों को फांसियां दे दी गई, जिन्होंने आप देखिए इन जो आंदोलन कर रहे थे, जो विद्रोह कर रहे थे, इनका साथ दिया, उन्हें फांसियां दे दी गई और उनकी संपत्ति पर अधिकार कर लिया गया। पुनः दिल्ली जो मुस्लिम पुनर्जागरण का केंद्र था नष्ट हो गया और हिंदू पुनर्जागरण का केंद्र कलकत्ता बच गया। और इसका परिणाम यह हुआ कि मुसलमान पिछड़ गए और हिंदू प्रगति के क्षेत्र में उन्हें मी, मीलों पीछे छोड़ गए और मुसलमान अपनी सुरक्षा के लिए चिंतित हुए और हिंदुओं के प्रति उनका अविश्वास बढ़ा और इसको अंग्रेजों ने और हवा दी। और इस प्रकार फूट डालने की नीति के अंतर्गत 19वीं शताब्दी, कब? 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक मुसलमानों का दमन और हिंदुओं का पक्ष तथा 20वीं शताब्दी के प्रारंभ के दशक में जब राष्ट्रीय आंदोलन विकसित हुआ तो हिंदुओं का दमन और मुसलमानों मुसलमानों का पक्ष लेकर दोनों के बीच वैमनस्य बढ़ा चढ़ाकर पेश कर दिया और इस प्रकार दोनों समुदाय के बीच सामुदायिक वैमनस्य की खाई को गहरा बनाने का प्रयास किया। यानी कि बख्शा इन्होंने किसी को नहीं, पहले मुस्लिमों के साथ वही व्यवहार किया, फिर हिंदुओं के साथ भी वही व्यवहार किया इन्होंने। नस्लवादी भेदभाव की नीति, ये आप देखेंगे सन अठारह सौ सत्तावन के बाद अंग्रेजी अंग्रेजी नस्ल घृणा वर्ग सामने आई। उस समय के कार्टून में भारतीयों की आकृति आधा आधी निग्रो और आधी गोरिल्ला की दर्शाकर दिखाया गया। उसको केवल डंडे के बल पर बस में रखा जा सकता है। और इस प्रकार से विद्रोह के बाद सफेद फार्मों, अंग्रेजों तथा अन्य यूरोपियों का भारतीयों के प्रति अपमानजनक व्यवहार रहा। पूरे भारतीय शासन का स्वरूप एक स्वामी नस्ल के आधार पर टिका था और जिसका उद्देश्य उद्देश्य असभ्य और बर्बर गुलामों को सभ्य बनाना था। यानी कि वो हम लोगों को असभ्य समझते थे, बर्बर समझते थे, समझ रहे हैं। शासन तथा शासित वर्ग के मध्य यह खाई निरंतर बढ़ती चली गई और जिसका परिणाम संघर्ष, हड़तालें, हिंसा, हत्याओं का एक अंतहीन सिलसिला जो स्वतंत्रता मिलने तक जारी रहा, उन्नीस सौ सैंतालीस तक जारी रहा।
और आप देखेंगे कि अठारह के पश्चात ब्रिटिश राज्य की देसी रियासतों के प्रति क्या नीति रही है। क्राउन के अंतर्गत भारत का शासन आने के पश्चात भारतीय रियासतों के साथ ब्रिटिश सरकार के संबंध के संबंधों में व्यापक परिवर्तन आया। अठारह के पूर्व देसी रियासतों के संबंध दो प्रकार से निर्धारित थे। पहला यह कि देसी रियासतों के साथ साथ अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग प्रकार की संधियां की गई और ईस्ट इंडिया सरकार के साथ उनके संबंध एकरूपता के लिए हुए के लिए हुए नहीं थे। दूसरी संधि संधियों में गवर्नर जनरलों के व्यक्तिगत व्यक्तित्व का फिर प्रभाव देखा जा सकता है, जैसे वेलेजली, हेस्टिंग्स, डलहौजी की नीतियां दूसरे गवर्नर जनरलों की अपेक्षा अधिक आक्रामक थी। परंतु जब सत्ता क्राउन के हाथों में आई तो इन रियासतों के प्रति नीति पूर्ण रूप से परिवर्तित कर दी गई और यह परिवर्तन भी आकस्मिक रूप से नहीं आए थे, ये धीरे धीरे क्रमिक रूप से प्रकट हुए। अठारह सौ अंठावन की साम्राज्ञी की घोषणा द्वारा ब्रिटिश सरकार ने साम्राज्य विस्तार की अपनी नीति का परित्याग कर दिया, यानी कि उस नीति को छोड़ दिया और विलय की नीति को तिला तिलांजलि देकर रियासतों रियासती शासकों को प्रसन्न किया। और इसके उपरांत नई नीति में कहा गया कि राजाओं को को प्रशासन के लिए दंडित तो किया जाए, लेकिन उनकी रियासतों का विलय ना किया जाए। 1860 में देसी रियासतों के शासकों को सनदें दी गईं और इसके अनुसार हिंदू शासकों को दत्तक पुत्र लेने का अधिकार मिल गया और मुस्लिम शासकों को मुस्लिम कानून के अनुसार किसी भी तरह से क्या किसी भी तरह से उत्तराधिकारी निश्चित करने का अधिकार मिल गया और इन्हें गोद लेने की सनदें कहा जाता है। और परंतु अठारह सौ अंठावन के पश्चात क्राउन की नीति भारतीय रियासतों की कवर अपनी संप्रभुता स्थापित करने की थी और इसकी स्पष्ट अभिव्यक्ति अठारह सौ छिहत्तर के कानून द्वारा हुई, जिसके द्वारा महारानी विक्टोरिया को 1 जनवरी 1877 से भारत की साम्राज्ञी का पद प्राप्त हुआ और इससे भारतीय रियासतें तुरंत ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत चली गई और कानूनी तौर पर रियासतों के शासक और निवासी ब्रिटिश सत्ता के अधीन समझे जाने लगे। और अठारह सौ चौरासी में एक कानून ने ब्रिटिश प्रभु सत्ता की स्थिति को और भी मजबूत कर दिया और इसके अनुसार यह घोषणा की गई कि देसी रियासतों का और भी कोई भी उत्तराधिकारी तब तक अवैध है जब तक कि वह किसी रूप में ब्रिटिश अधिकारियों की स्वीकृति अनुमति नहीं पा लेता। और भारतीय रियासतों पर आधिपत्य का सिद्धांत एक और काम करता था और इसने ब्रिटिश सरकार को सुशासन के नाम पर देसी रियासतों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने का उचित प्रदान कर दिया। और आप देखेंगे परंतु ब्रिटिश सरकार ने देसी रियासतों देसी रियासतों पर आधिपत्य शक्ति के बल पर नहीं प्राप्त किया, बल्कि कूटनीतिक चालों के माध्यम से यह प्रक्रिया पूरी की गई। और विलय से तो मुक्ति मिल गई, परंतु अनेक उपायों द्वारा रियासती राजाओं को यह एहसास कराया गया कि वे पूर्ण रूप से क्राउन सर्वोच्च सत्ता के अधीन है। और अठारह सौ इक्यानवे में एक विज्ञप्ति में कहा गया था कि क्राउन की सर्वोच्च श्रेष्ठता का अर्थ रियासतों को अधीनता है। और भारतीय नरेश आडंबरों और दिखावों पर बहुत विश्वास करते थे। लिटन एवं कर्जन जैसे वायसराय का मानना था कि भारतीय नरेश अपनी सलामी में दागे जाने वाली तोपों की संख्या में वृद्धि के लिए कोई भी कीमत चुका सकते हैं। और यही कारण था कि इन दोनों वायसराय ने दिल्ली दरबार का आयोजन किया और इन दरबारों में देसी रियासतों के नरेशों को आमंत्रित भी किया और उन्हें नई नई पदवी से विभूषित किया जाता था। उनकी सलाम, सलामी में दागी जाने वाली तोपों की संख्या में वृद्धि कर दी गई और इस प्रकार रियासतों के नरेशों की भावनाओं को संतुष्ट कर उनकी निष्ठा प्राप्त करने का प्रयास किया। यानी कि आप देखिए एक तरह से कि देश में शांति बनी रहे और उनकी एक तरह से आप देखिए जो शोषण चल रहा था वो शोषण बना रहे, कोई आवाज़ ना उठाए, तो इन्होंने राजाओं को अपने हाथ में लेने की कोशिश की। लॉर्ड मिंटो के काल में ब्रिटिश सरकार द्वारा देसी रियासतों के प्रति नई नीति का सूत्रपात किया और प्रयास किया जाने लगा कि नरेश और उनकी प्रजा के बीच के मामलों में हस्तक्षेप ना किया जाए और अत्यधिक कुप्रशासन को होने की स्थिति में ही हस्तक्षेप की बात सोची जा सकती है। और इसका अर्थ था कि देसी रियासतों के नरेशों को पर्याप्त स्वतंत्रता दी जाए और इसका उद्देश्य ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध राष्ट्रवादी आंदोलन में देसी रियासतों का समर्थन प्राप्त करना था। और साथ ही इसका लाभ प्रथम विश्व युद्ध में उस समय प्राप्त हुआ जब देसी रियासतों के नरेशों ने अंग्रेजों की युद्ध प्रयत्न में अपना बहुमूल्य सहयोग दिया और 1921 में नरेश नरेंद्र मंडल के गठन के बाद देसी रियासतों को अपनी सत्ता के उपभोग में मिली स्वतंत्रता का पूर्ण उपयोग का अवसर प्राप्त हुआ। परंतु भारत में चल रहे स्वतंत्रता आंदोलन से ये रियासतें अछूती नहीं, क्या अछूती नहीं रह गई सकी। और जब इस आंदोलन ने ब्रिटिश नींव की जड़ें हिलानी शुरू की तब इन देसी रियासतों की सत्ता बनाए रखना संभव ना रह सका। और जब भारत के संघीय स्वरूप में रियासतों को शामिल करने की बात चलने लगी तो 1921 में स्थापित नरेंद्र मंडल ने संघ में शामिल होने के लिए निम्न शर्तें रखी। कौन कौन सी हैं? संविधान में रियासतों को आवश्यक संरक्षण दिया जाए, संधियां, सनदों और समझौतों से मिले अधिकार अनुलग्नीय बने रहें, रियासतों की प्रभु संप्रभुता और आंतरिक स्वतंत्रता और रियासतों के अधिकार अनुलग्नीय बने रहें। और इस प्रस्ताव को कांग्रेस ने मानने से इनकार कर दिया और ब्रिटिश सरकार भी इस प्रस्ताव को मानने की, की स्थिति में नहीं थी। और सरकार का तर्क था कि ऐसे समय में जब ब्रिटिश भारत में निरंकुश तंत्र का खुला विरोध हो रहा हो। और इस तरह से आप देखेंगे इस बीच कांग्रेस ने रियासतों में लोकतंत्रवादी आंदोलन को समर्थन देना आरंभ कर दिया और राज्यों में आप देखेंगे उत्तरदायी सरकारों के गठन का समर्थन समर्थन करते हुए कांग्रेस ने यह भी घोषणा की कि राज्य में लोकतांत्रिक संघर्ष चलाने की जिम्मेदारी आवश्यक रूप से स्वयं राज्यों की जनता को लेना चाहिए। और आप देखें कि अंततः राष्ट्रवाद और लोकतंत्र के एक ऐसे एक ऐसे ज्वार से रियासतों को घेर लिया जिसे निपट पाना ना यहाँ के शासकों के बस में था और ना ही ब्रिटिश सरकार के। और 1920-22 के बीच खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन ने रियासती जनता में जन संगठन का आदर्श प्रस्तुत किया और परिणाम स्वरूप हैदराबाद, मैसूर, बड़ौदा, काठियावाड़ तथा इंदौर आदि अनेक रियासतों में अखिल भारतीय स्टेट पीपुल्स कॉन्फ्रेंस कॉन्फ्रेंस का गठन हुआ। और अधिकतर रियासती राजा अपनी रियासत में राजनीतिक संस्थाओं संस्थाओं के गठन के अत्यधिक विरोधी थे और कांग्रेस ने 1920 में नागपुर अधिवेशन में पहली बार देसी रियासतों के प्रति अपनी नीति घोष नीति घोषित करते हुए करते हुए रियासतों में उत्तरदायी सरकार के गठन की मांग की। उन्नीस सौ उनतीस में आप देखेंगे लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि रियासतें शेष भारत भारत से अलग नहीं रह सकती हैं, परंतु वहाँ की जनता ही रियासतों में अपने भविष्य का स्वरूप निर्धारित करेंगी। लेकिन 1938 में कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में पहली बार स्पष्ट रूप से घोषणा की गई कि वह देसी रियासतों की जनता का शासकों के विरुद्ध संघर्ष में नैतिक समर्थन देती है। यह नहीं, अगले ही वर्ष त्रिपुरी अधिवेशन में कांग्रेस ने देसी रजवाड़ों की स्वतंत्रता संबंधी प्रस्ताव भी पारित कर दिए थे। और रियासतों के प्रति ब्रिटिश नीति ने रियासती नरेशों के मन में यह विश्वास पैदा कर दिया था कि ब्रिटिश सत्ता के अधीन उनकी सत्ता की स्वतंत्रता सुरक्षित है और मिंटो के काल में निर्धारित हस्तक्षेप की नीति ने रियासतों को स्वतंत्रता तो प्रदान की, परंतु साथ ही कांग्रेस द्वारा कांग्रेस द्वारा रियासतों की जनता द्वारा चलाए जाने वाले आंदोलनों की पृष्ठभूमि भी तैयार कर दी। अब ऐसे आंदोलन से निपटने का दायित्व रियासतों पर था जिनसे जिसमें जिनमें वो असफल रही। और 1935 के अधिनियम के अनुसार प्रस्तावित समस्त भारत के संघ को की संघीय विधानसभा में रियासतों को 375 में से 125 स्थान दिए गए। राज्य विधान परिषद में आप देखेंगे 260 में से 104 स्थान मिले। और पर्याप्त रियासतों ने संघ में सम्मिलित होना स्वीकार नहीं किया और संघ अस्तित्व में नहीं आ सका। उन्नीस सौ सैंतीस में आप देखते हैं कि चुनाव होता है और चुनाव में कांग्रेस की सफलता का प्रभाव रियासतों पर भी पड़ा। वहां भी उत्तरदायी सरकारी और नागरिक स्वतंत्रता के लिए आंदोलन होने लगे। और अगस्त 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन का शुरुआत हुआ, ये सूत्रपात हुआ, तो रियासतों की जनता भी भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष में शामिल हो गई। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत में परिस्थिति तेजी से बदली और अंग्रेजों ने भारत से चले जाने का निश्चय किया और इसके लिए उन्होंने 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को एक योजना प्रस्तुत की और जिसमें 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की स्वतंत्रता को स्वतंत्रता सौंपने की बात कही गई और इसके लिए भारत को दो प्रभुत्ता संपन्न राष्ट्रों में विभाजित करने की शर्त रखी गई और रियासतों को इन दो स्वतंत्र राजनीतिक इकाइयाँ इकाइयों भारत और पाकिस्तान में शामिल होने की छूट दे दी गई। कुछ रियासतों ने भारत में स्वेच्छा से शामिल होने का प्रस्ताव किया।
और पर कुछ ने ऐसा करने से इनकार किया और अंततः स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत सरकार ने इन रियासतों के साथ सख्ती से निपटते हुए इनका विलय भारतीय संघ में कर लिया। और आप देखेंगे रियासतों के नरेशों में यह दूरदृष्टि नहीं थी और भी यह कल्पना कर पाती कि सर्वोच्च सत्ता जिस पर वो आश्रित थी स्थायी नहीं थी और स्वयं उनके पास ऐसी राजनीतिक शक्ति शक्ति नहीं थी और जिसके द्वारा ब्रिटिश संरक्षण हटने के बाद वो अपने अस्तित्व को कायम रख सके। क्या कर सके? कायम रख सके। कुछ पॉइंट यहाँ भी है, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग, छोटे छोटे पॉइंट है। अठारह के बाद कर्जन ने अधीनस्थ संघ की नीति का अनुसरण किया था, संरक्षण व अनधिकार निरीक्षण की नीति। अठारह के अधीन अधिनियम में यह व्यवस्था की गई थी कि नरेशों के साथ की गई सभी संधियां और समझौते का पालन करना क्राउन के लिए अनिवार्य होगा और नरेशों को उनके पारिवारिक शासन को कायम रखने का आश्वासन भी दिया गया। जिन राज्यों ने राज्य के प्रति निष्ठा और वफादारी रखने का वचन दिया उन्हें गोद लेने की सनद देकर लैप्स का सिद्धांत का खंडन कर दिया गया। पटियाला, ग्वालियर और जींद को नए इलाकों पर कब्जा देकर अपने राज्यों को मजबूत करने का अवसर दिया गया, क्योंकि इन्होंने अंग्रेजों की मदद की थी। नाभा को एक वर्ष का खिराज देने से माफी दी गई। अठारह सौ छिहत्तर के रॉयल टाइटल्स एक्ट के द्वारा सम्राज्ञी विक्टोरिया ने भारत में समस्त ब्रिटिश प्रदेशों और देसी रियासतों समेत भारत की सामग्री की उपाधि धारण कर ली। नशे नरेशों को संरक्षण की गारंटी देकर ब्रिटिश सरकार ने उन्हें पूर्णतः अपना आज्ञाकारी बना लिया और साथ ही दमनकारी शासकों के विरुद्ध जनता के कल्याण का पक्ष पोषक होने का दावा करके वह जनता की रक्षक के रूप में भी दिखाई देने लगी। 1921 में सर ले, लेजली स्कॉट की अध्यक्षता में नरेंद्र मंडल का गठन किया गया और प्रोफेसर रसब्रोक विलियम्स गोल मेज कॉन्फ्रेंस में नरेशों के मुख्य परामर्शदाता थे। और इस तरह से आपके अठारह सौ सत्तावन की जो विद्रोह हुआ इसकी कहानी खत्म हो जाती है। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे भारत में जो सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन चले हैं ना, उन पर विस्तार से बात करेंगे, क्योंकि उनसे भी आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते रहते हैं। और कोई डाउट हो आपके, कोई सवाल हो, कोई सलाह हो, सुझाव हो, तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। ठीक है, आप लोग पढ़ते रहिए, हम लोग मिलते रहेंगे।